नमस्कार दोस्तों और बड़ों को प्रणाम कैसे हैं? आप सब मातरानी की कृपा बनी रहे सब स्वास्त रहे, सुखी रहे, सम्पन रहे यही काम न लेके मैं आज का वीडियो शुरू करती हूं दोस्तों, आजका वीडियो बहुत ही छोटा है लेकिन बड़े ही काम का है अक्सर आपने देखा होगा कि कई सारी परिशानिया उत्पन होती हैं पैसो को लेकर कभी-कभी आपने देखा होगा कि पैसे आती हैं लेकिन पैसे रुकते नहीं है कई बार बहुत सारी वीडियो बनाई गई हैं पैसो को लेकर लेकिन कभी कभी कोई कहता है कि मैंने ये उपाय किया लेकिन मुझे कोई फायदा नहीं हुआ तो आपको हम बता दे कि सास्त्रों में बहुत सारे उपाय बताये गए हैं कि अगर आपका एक उपाय किसी कारण वस पूरा नहीं हो पा रहा है सायद किसी गरह नचत्र के वज़े से पूरा नहीं हो पा रहा है तो आप दूसरे उपाय को कंडे इसमें आपको कोई हानी नहीं है कोई भी आपको परिशानी नहीं होगी तो चलिए आज हम बात करेंगे पैसों से जुड़ी हुई कि अगर आपके मनी में ब्लॉकेज आ गए है आपके मनी कहीं रुका हुआ है कहीं अटका हुआ है या पैसे आने के स्रोथ नहीं है तब आप ये उपाय करें अगर आपके पैसे कहीं रुके हैं आपके मनी में कहीं ब्लॉकेज आ गए है चाहे आप पैसे आपके पास आ रहे हैं टिक नहीं रहे हैं तो आप ये उपाई जरूर करें इससे आपको बहुत फायदा होगा और ये आपका कहीं है इससे अगर मनी आने के श्रोत रही है कहीं पैसे आने के कहीं से श्रोत नहीं बन रहे हैं तो वो भी बनने लगेगे इसको बहुत ही आसान है इस उपाय को करना बस आपको कुछ ही चीजों की जरूरत पड़ेगी लेकिन वो चीजे जात्या महनी नहीं है तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि वो उपाय कैसे करे जिससे घर में पैसे आने शुरू हो जाए घर में पैसे की जो ब्लॉकेज है मतलब की मनी जो रुका पड़ा है या मनी के आने के शुरूत नहीं है धन के आने के शुरूत नहीं है वो कैसे शुरू हो जाए तो चलिए आज हम जानते हैं इससे पहले आप जाने मैं कौन? मैं नीट तू? मेरे चैनल में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है अगर आप मेरे चैनल में नहीं आए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले बेला एकन का बë Hopkins जरूर प्रेस करें पीपल का पत्ता अगर आप विस्च AI तोड़ 앉पा सदщिर, यॉघ्वाया प्राइवाये बहुत सब को लीड़ी, सबसे करना है। 6 एक सकते हैं। ये वने टोटेल को सब्सेड़ी तो लेना है फिट करी का एक छोटा सा टुकड़ा अब आपको क्या करना है साथ पीपल के पत्ते को आप अच्छे से धोग करके उसे अच्छे से पोच करके साफ करने साफ करने के बाद आप दिन चरिया में जो आप पूजा पाट करते हैं तो आप जब दिनचरिया में पुजा करने लगे तो उस पीपल के सात पत्ते को आप भगवान के चर्व नों में रखते जो भी आप देवी देवता को मानते हैं उनके सामने आप रखते। रखने के बाद आप सब में एक स्वास्तिक बना दे, स्वास्तिक आपको कुमकुम से बनाना है, चाए आप फीली शंदूर से बना सकते हैं, उसमें थोड़ा सा गंगा जल डाल करके या थोड़ा सा घी डाल करके भी बना सकते हैं, बना करके आपको सारे पीपल के पत्ते में स स्ववस्टिक बनाने के बाद। आपको एक छोटा सा फिर्ट करी लेना है। अब आपको एक कपड़ा लेना है याद रखिएगा कोई भी कारी अगर इस तरह का उपाय कर रहे हैं तो हमेशा नए कपड़ा लेना चाहिए, यूज किया हुआ कपड़ा नहीं लेना चाहिए छोटा सा आप रुमाल के जैसा काला कपड़ा ले ले, नहीं तो छोटा सा थैली जैसा ले ले अब आपको क्या करना ए, इस फीपल के पत्ते को और उसके ऊपर जो फिटकिरी रखा है, उसको उठा करके आपको उस कपड़े में रख देना है, चाहिए आपने जो ठैला लिया है उसकी अंदर डाव ले, और अपने मन में उसी भावना को रखना है कि मेरी सारी financial problem दूर हो जाए मेरे जितने भी ब्लॉके से धन को ले करके वो सभी खुल जाए मेरे घर सभी रास्ते खुल जाए पैसे आने के उसके बाद आपको ये करना है उसके बाद आपको क्या करना है अगर आपके गर मिट्टी आप तो आप ऑझसा अन्दर गाड़ देना है teor पर मेशा के लिए में इसे रखते हैं और अपने मन में यह सोचे कि मेरी सारी ब्लोके मेरी स्भावनुंद के खतमों जाएं सभी तरफ से मेरे धन आने के श्रोध कुल जायें ये मन में आप रखे और जो भावना से मैं कर रही हूँ, वो भावना मेरा, हम्मेशा मेरी कामना पूरी हो जाए इस भावना से लेके करें उसके वाद आप खुद देखेंगे कि 10-15 दिनों में आपके धन आने के जो blockage हैं रुके हुए हैं धन आने के स्रोत वो खुलने लगेंगे और आपके घर में financial problem ठीक होने लगेंगे एक बात मैं कहना चाहूंगी कि कोई भी आप उपाय कर रहे हैं तो उसे आप पूरी श्रदा से करें पूरे मन से करें पूरे ध्यान से करें क्योंकि अगर आप कोई भी चीज को बस यूँ ही करते हैं कि चलो देखते हैं कि ये काम करता है कि नहीं करता है तो वो आप कितना भी आप उपाय करेंगे वो काम नहीं करेगा इसलिए कोई भी उपाय करने से पहले अपने मन में श्रदा भावना जरूर रखे जब जब आप इस परिक्रिया को कर रहे होंगे जैसे कि जब आपने पीपल का पत्ता लिया और उसमें स्वास्तिक बनाया तब आपके मन में बस आप प्रॉब्लम है फानेंसियल सभी खतम हो जाए और मेरे घर में धन आने के श्रोथ खुल जाए और मेरा घर हर तरप से मजबूत हो जाए इस तरह से आप मन में एक भावना को हमेशा इस भावना को लाकर रखे कि मेरा जितना भी परिशानिया है धन को लेकर वो सभी दूर हो जै माता दी और कर्म तो करना ही करना है